हेलो दोस्तों, आज मैं 2023 की one of the best series Dhootha लाई हूँ। कहानी की शुरुआत में सागर नाम का आदमी नींद की गोलियां खाते दिखाया जाता है, जिसके बाद वो वॉइस नोट भेज रहा होता है प्रिया को, पर बैटरी खत्म हो जाती है। चार्जर ढूंढते समय उसके हाथ कुछ न्यूज़पेपर की कटिंग लगती है, जिसके बाद वो नींद की गोलियां थूकने की कोशिश करता है और गिर पड़ता है। अब कहानी छः दिन पहले जाती है, एक न्यूज़पेपर लॉन्च के डे पर। अखबार का मालिक सागर वर्मा को चीफ एडिटर घोषित करता है। उसकी पीए अमृता सागर को जले हुए फूल देकर कहती है, इसे चार्ल्स ने भेजा है। चार्ल्स पहले सागर के साथ ही काम करता था। वो गुस्सा था सागर से क्योंकि उसने धोखे से उसकी चीफ एडिटर की पोस्ट छीनी थी। तभी इनकी टीम से नारायण मूर्ति आते हैं और गिफ्ट के तौर पर जर्नलिस्ट पर बेस्ड एक बुक देते हैं सागर को। सागर अपनी वाइफ प्रिया, बेटी अंजलि और कुत्ते ए के साथ घर के लिए निकलते हैं पार्टी के बाद। प्रिया एक जर्नलिस्ट है और उसने कुछ टाइम का ब्रेक लिया है प्रेगनेंसी के कारण। रास्ते में दमदम ढाबे के सामने पेट्रोल खत्म हो जाता है, जिस कारण वो अपनी पीए अमृता को कॉल करके एक कार अरेंज करने को कहता है। मीनवाइल सबकी डिमांड पर सागर ढाबा से ऑमलेट लेने उतरता है, जहां उसे बल पर एक न्यूज़ कटिंग दिखती है, जिस पर लिखा था 9 नवंबर 2022 को रात में दस बजकर पैंतालीस मिनट और तैंतीस सेकंड पर एक्सीडेंट में मरे सागर वर्मा के कुत्ते का नाम क्या था। सागर डर जाता है ये क्रॉसवर्ड देखकर। इतने में प्रिया भी कार से पानी के लिए उतरती है और अंजलि को अंदर रहने के लिए कहती है। जैसे ही घड़ी में दस बजकर पैंतालीस मिनट और तैंतीस सेकंड होता है, तभी एक ट्रक आती है और कार को टक्कर मार देती है। सागर भागता है पर गाड़ी पलट चुकी होती है और बहुत खून आने लगता है। इतने में पता चलता है अंजलि जिंदा है, उसकी गुड़िया गिर गई थी जिस कारण वो कार से उतरी थी। अंदर केवल उनका कुत्ता ए था जो मर चुका था। इंस्पेक्टर अजय घोष अपनी टीम के साथ वहां पहुंचते हैं ड्राइवर को पकड़ने। सागर अपने कुत्ते की बॉडी अपने फार्म हाउस के बगल वाले प्लॉट में दफनाने को कहता है। अगले दिन सुबह सागर की बेटी अंजलि कहती है, पापा हम लोग ए का नाम नहीं रख पाए थे, मैंने डिसाइड किया है हम उसे हिप्पोपोटामस नाम से याद करेंगे। ये सुनकर सागर वापस दमदम ढाबा जाता है और वो पेपर कटिंग ढूंढने लगता है। उस पेपर में क्रॉसवर्ड में मरे कुत्ते का नाम भरना था और हिप्पोपोटामस एग्जैक्टली उतने ही बॉक्सेस में आ जाता है। ये देखकर सागर को बहुत हैरानी होती है। वो वहाँ से जाने लगता है, पर उतने में मैकेनिक का कॉल आता है। वो सागर को बताता है कि गाड़ी की फ्यूल टैंक में होल था, जिस वजह से पेट्रोल खत्म हो गया था। सागर को इसमें चार्ल्स का हाथ लगता है। ऑफिस जाकर वो ये अमृता को बताता है। मल्लिकापुरम पुलिस स्टेशन से अजय घोष सागर को कॉल करके कहता है कि ड्राइवर कुछ नहीं जानता, उसका कहना है 18 घंटे से गाड़ी चला रहा था, तभी एक न्यूज़पेपर का टुकड़ा उसके सामने आ गया, जिस कारण उसे कुछ दिखा नहीं और एक्सीडेंट हो गया। मैंने उसे बेल पर छोड़ दिया है।
इतने में सागर अजय को एक लाख ट्रांसफ़र करता है और कहता है, मारो, पीटो और अगलवाओ, किसके कहने पर उसने ये सब किया है। अजय घोष तुरंत ड्राइवर को वापस पुलिस स्टेशन लाने जाता है। इधर सागर चार्ल्स को कॉल करता है पूछने के लिए कि आखिर उसने ये सब क्यों किया है, पर वो फ़ोन नहीं उठाता है, जिस कारण वो उसकी वाइफ मरियम को कॉल करता है। मरियम बताती है, चार्ल्स बहुत अजीबोगरीब हरकतें करने लगा है हमारे बेटे के जाने के बाद से, जिस वजह से मैं अपने माँ बाप के घर आ गई हूँ और वो फार्म हाउस में है। सागर फार्म हाउस जाता है, वहाँ उसे एक आदमी उसका पीछा करते दिखता है। सागर को फार्म हाउस के अंदर बहुत सारे न्यूज़पेपर के टुकड़े मिलते हैं और चार्ल्स गन लिए खड़ा होता है। वो सागर को बोलता है, वो तुम्हें भी नहीं छोड़ेगा और इसको रोकने का बस एक तरीका है। ये बोलकर वो खुद को गोली मार लेता है। सागर उसके हाथ से न्यूज़पेपर कटिंग लेता है जिस पर सेम सीन बना होता है जो अभी हुआ है। सीन में सागर गेट पर खड़ा होता है और चार्ल्स खुद को गोली मार लेता है। ये देखकर सागर डर जाता है। कुछ महीने पहले चार्ल्स का बेटा खेल रहा था, तभी चार्ल्स को एक पेपर कटिंग मिली थी जिस पर लिखा था, जर्नलिस्ट चार्ल्स का सात साल का बेटा दुर्घटना में मारा गया। जिसके बाद चार्ल्स अपने बेटे को ढूँढने लगता है। उसका बेटा कार के नीचे छुपा हुआ था एक पार्किंग लॉट में। उस कार को एक सपोर्ट के जरिए उठाकर रखा गया था। खेलते टाइम उसका पैर लग जाता है उस सपोर्ट पर और कार उस पर गिर जाती है, जिसमें वो बच्चा मारा गया था। इतना खून सागर पर पड़ने के कारण वो रात में घर जाता है, अपने कपड़े धोता है और नहाता है ताकि सारे खून के निशान छूट जाए। सागर वो पेपर देखता है जो चार्ल्स के हाथ से मिला था। आज सागर ने गलती से ब्लैक और वाइट कलर के सॉक्स पहन रखे थे और उस कटिंग में भी देखने वाले ने ब्लैक और वाइट सॉक्स ही पहने थे। ये सब देखकर सागर को कुछ समझ नहीं आ रहा होता है कि हो क्या रहा है। चार्ल्स का केस सॉल्व करने के लिए डीसीपी क्रांति को बुलाया जाता है। क्रांति चार्ल्स की बॉडी देखती है और कहती है, ये सुसाइड नहीं है क्योंकि गेट पर पक्का कोई खड़ा था, नहीं तो वहां भी खून के निशान होते जैसे सब जगह फैले हुए हैं। उसे ये समझ नहीं आता कि यहाँ इतने न्यूज़पेपर क्यों हैं। क्रांति चार्ल्स का फ़ोन चेक करने को कहती है, जिसमें रास्कल नाम से आठ मिस कॉल पड़ी थी। ये न्यूज़ टीवी पर आती है, जिससे अमृता को लगता है ये सागर ने किया है। सागर सब कुछ अमृता को एक्सप्लेन करता है। तभी वहाँ कुछ स्टूडेंट्स आते हैं सागर को अपने कॉलेज कन्वोकेशन में इनवाइट करने, और उनमें से एक इंटर्नशिप के लिए भी एप्लीकेशन देता है। उधर थाने में इंस्पेक्टर अजय घोष ड्राइवर कोटी को बहुत टॉर्चर कर रहा होता है। वो उसका गोड़ का दांत तक उखाड़ लेता है। ड्राइवर कोटी बहुत ना चिल्लाए इसलिए वो उसके मुंह में कागज़ ठूस देता है और इतने टॉर्चर के कारण कोटी मर जाता है। चार्ल्स के प्रेयर मीट में सागर को वो आदमी फिर दिखाई देता है। डीसीपी क्रांति को पता चलता है वो कॉल सागर ने ही की थी चार्ल्स को। वो सागर के घर जाती है पूछताछ के लिए, जिसमें सागर कहता है वो उस दिन ऑफिस में ही था, पूरे दिन अपनी पीए के साथ। क्रांति जाते ही अपने टीम को चेक करने को कहती है, क्या मेरे जाने के बाद सागर ने अमृता को कॉल किया था? क्रांति के जाते ही सागर ने अमृता को कॉल करके कहा था कि तुम पुलिस को बोल देना कि मैं दिन भर तुम्हारे साथ था। इस कारण क्रांति का शक सागर पर और बढ़ जाता है। इंस्पेक्टर अजय घोष सागर को कॉल करके कहता है, वो ड्राइवर तो मर गया, अब इसको ठिकाने लगाने में तुम्हें मेरी मदद करनी पड़ेगी।
जिस पर सागर उसे गाली देता है और कहता है, मैंने केवल तुम्हें पूछताछ के लिए कहा था, मारने के लिए नहीं। मुझे तुमसे कोई मतलब नहीं है अब। ये सब सुनकर घोष को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो बॉडी सागर वर्मा के फार्म हाउस के जनरेटर रूम में फेंक आता है और कॉल करके कहता है, वो बॉडी आपके फार्म हाउस में है, अब आप खुद ठिकाने लगाओ, मुझे कोई लेना देना नहीं है। सागर डर जाता है और रात में ही निकलता है बॉडी ठिकाने लगाने। वहाँ सागर को पता चलता है कोटी जिंदा है और जख्मी हालत में चल रहा है। इतने में कोटी फिसलता है और नुकीली चीज़ पर गिरने से सागर के सामने ही मर जाता है। तभी सागर को उसके पेट से एक न्यूज़पेपर कटिंग मिलती है, जिस पर लिखा होता है कि जर्नलिस्ट सागर वर्मा के फार्म हाउस से ट्रक ड्राइवर कोटी की डेड बॉडी मिली, जिसके बाद सागर उसकी बॉडी उठाकर बगल वाले प्लॉट में दफनाने जाता है और जनरेटर रूम को वापस पेंट करता है, ब्लीच से ज़मीन साफ करता है और हर सामान साफ कर देता है ताकि शक ना हो, और फार्म हाउस से नए कपड़े पहनकर वापस घर आ जाता है। क्रांति को चार्ल्स के हाथ पर देसी कट्टा मिला था, जिसके बारे में पता करने को वो अपनी टीम को कहती है। यहाँ पता चलता है ज़्यादातर ऐसे कट्टे ट्रक ड्राइवर लेकर चलते हैं, क्योंकि उनके ट्रक में बहुत सामान होता है। सब ट्रक ड्राइवर से पूछताछ की जाती है, केवल एक को छोड़कर। उसके घर पर पता चलता है वो मिसिंग ड्राइवर कोटी है। उसकी वाइफ बताती है कुछ दिन पहले कोटी को एक्सीडेंट होने के कारण गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद उसकी बेल भी हो गई थी और उन्होंने कहा था मैं आ रहा हूँ। क्रांति को कोटी के घर पर काफ़ी महंगे सामान दिखते हैं, जिससे वो समझ जाती है कि कोटी देसी कट्टे की स्मगलिंग भी करता होगा। वो बोलती है कोटी को ढूंढना ज़रूरी है। प्रिया की नौकरानी एक यूट्यूबर का हॉरर शो देख रही होती है। तभी प्रिया के पास उसके फ्रेंड का कॉल आता है जो कि डॉक्टर है। वो बताता है इंश्योरेंस के पैसे के लिए मैंने हॉस्पिटल में आग लगा दी थी, मगर गलती से चार बच्चे मर गए हैं, प्लीज़ इस न्यूज़ को फैलने से रोक लो। प्रिया अपने कनेक्शंस का यूज़ करके न्यूज़ बाहर नहीं आने देती है। क्रांति इंस्पेक्टर अजय घोष से बात करने जाती है ड्राइवर कोटी से रिलेटेड, और साथ ही साथ ये पूछने की आखिर सागर वर्मा ने तुम्हें एक लाख रुपए क्यों दिए थे। अजय के जवाब से सेटिस्फाई नहीं हो पाने के कारण वो पुलिस स्टेशन के पास लगे कैमरे की फुटेज निकालने को कहती है अपनी टीम से, ताकि पता चल सके कि आखिर अजय वापस लेने गया था कोटी को या नहीं, और क्या सच में वो सीधा घर चला गया था अपने। फुटेज साफ ना होने के कारण वो क्लियरली अजय घोष से क्वेश्चन तो नहीं कर पाई, पर उसकी और सागर की फ़ोन लोकेशन से ये समझ गई कि दोनों बारी बारी सागर के फार्म हाउस गए थे। पूरा फार्म हाउस चेक करने से वो समझ गई थी कि कुछ तो यहाँ पे छुपाया गया है। इतना क्लीन और पेंट होने के कारण वो ज़मीन में बने गहरे गड्ढे से अंदाज़ा लगाती है कि पक्का यहाँ से कोई कुछ भारी सामान उठाकर गया होगा। वो पीछा करते करते उस प्लॉट में पहुँच जाती है जहाँ कोटी को दफनाया गया था, पर खुदाई में उसे वहाँ केवल सागर के कुत्ते की बॉडी मिलती है। सागर के न्यूज़पेपर इनॉग्रेशन के दिन मिनिस्टर आने वाले होते हैं। वो अमृता को कॉल लगाता है पर वो उठाती नहीं है। तभी सागर के पास पूजा टाइम एक न्यूज़पेपर आता है जिस पर लिखा होता है आज तुम्हें बहुत तकलीफ होने वाली है, तुम्हारा होने वाला बच्चा माँ के पेट में ही मर जाएगा। तभी सागर को वो आदमी फिर दिखता है। इतने में सागर की नौकरानी कॉल करती है और बताती है सर प्रिया मैडम फिसल गई हैं और बहुत खून बह रहा है।
सागर बहुत डर जाता है और हॉस्पिटल के लिए भागता है। हॉस्पिटल में सागर को अमृता दिखती है, जिससे बहुत चोट लगी होती है। वो उसे पूछता है, आखिर इतनी चोट तुम्हें कैसे लगी? वो बताती है, मेरे पति ने मुझे मारा है। यहाँ पता चलता है अमृता सागर के बच्चे की माँ बनने वाली थी और वो बच्चा मर गया बहुत मार खाने के कारण। दरअसल अमृता ने पिल खाई थी, पर हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्शन ना होने के कारण वो प्रेग्नेंट हो गई थी और जब वो टेस्ट कर रही थी तभी बेल बजी। वो किट हटाना भूल गई और उसके पति ने वो किट देख ली, जिसके बाद वो अमृता को बहुत मारता है। इतने सब के बाद सागर अमृता से ऐसे बिहेव करता है जैसे उसे कोई मतलब ही ना हो अमृता से। ये देखकर अमृता को बहुत गुस्सा आता है। दरअसल कुछ टाइम पहले सागर और अमृता कहीं जा रहे थे। फ्लाइट कैंसिल होने के कारण वो एक रात के लिए होटल में रुके थे। वो खाना खाते हैं, बातें करते हैं, जिसमें अमृता बताती है कि उसका पति बहुत पॉजिटिव है, नेवी में होने के कारण कभी-कभी ही आता है। इन सब के बाद दोनों के बीच फिजिकल रिलेशन बन गया था और वो प्रेग्नेंट हो गई थी, जिसके बारे में उसे पता नहीं था। अब कहानी प्रेजेंट में आती है। डॉक्टर सागर को प्रिया से मिलने बुलाते हैं। अमृता सागर के बिहेवियर से खिसिया कर नर्स को पैसे देती है कुछ काम करने के लिए। घर में अंजलि के दोस्त नौकरानी के साथ मिलकर एक यूट्यूबर का हॉरर हंट शो देख रहे होते हैं। तभी प्रिया अंजलि को नीचे आकर कपड़े बदलने को कहती है। नीचे आते टाइम कपड़े अंजलि के मुंह पर फंस जाता है और वो चलती रहती है। चलते चलते वो गेट से निकल के लिफ्ट के पास पहुंच जाती है। प्रिया अंजलि को ढूंढना शुरू करती है और सागर को भी ढूंढने को कहती है। इतने में सागर को न्यूज़पेपर मिलता है जिस पर लिखा होता है, जर्नलिस्ट सागर वर्मा की छः साल की बेटी अंजलि खाली लिफ्ट में गिरकर मर गई। ये पढ़ते ही सागर नीचे गार्ड को कॉल करता है, जल्दी लिफ्ट बंद करने को कहता है। इतने में लिफ्ट की बटन कोई दबा देता है। तभी गार्ड लिफ्ट बंद कर देता है। वो अंदर जाता है पर लिफ्ट उतने में अंजलि का हाथ काट चुकी होती है और वो बच्ची वहीं मर जाती है। दोस्तों, यहाँ ख़त्म होती है हमारी आधी सीरीज़। सेकंड पार्ट जल्द लाऊंगी, तब तक के लिए प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.